लो भाई, दीपावली से पहले ही लंका लग गई। अपने ही जाल में teamindia एक बार फिर फंस गई। बंगलुरु टेस्ट मैच में शर्मनाक हार झेलने के बाद पूरे टेस्ट मैच जीतने का ख्वाब लेकर के कुछ परिवर्तन के साथ यहां पर teamindia खेलने आई थी और यहां पर स्पिन फ्रेंडली पिच बना करके teamindia अपने ऊपर गर्व भी कर रही थी। यहां पर काली मिट्टी वाली पिच बनाई थी जिस पर कि स्पिन काफी अच्छी तरह से काम कर सकती है। यहां पर washingtonsundar को भी बुला लिया था, केएल राहुल को भी भगा दिया था, shubmangill को भी यहां पर बुला लिया गया था। लेकिन कुल मिलाकर के कहानी वही ढाक के तीन पात। जहां बंगलुरु टेस्ट मैच की पहली पारी में 46 रन पर सिमट गई थी teamindia, यहां पर एक सौ छप्पन रनों पर पहली पारी में ढेर हो गई है। और वो कागज के शेर जो अपने नाम के आगे बड़े-बड़े रिकॉर्ड धारण करते हैं, एक बार फिर से newzealand के सामने पूरी तरह से नतमस्तक होते हुए नजर आए। वो तो भला यहाँ पर yashasvijaiswal, shubmangill और ravindrajadeja के छोटे-छोटे औसत स्कोर्स का कि teamindia एक सौ छप्पन तक भी पहुंच गई। नहीं तो अगर बाकी टीम जैसा इन तीन बल्लेबाजों का हाल भी हो जाता तो निश्चित तौर पर बंगलुरु टेस्ट मैच की पहली पारी का इतिहास यहां पर एक बार फिर से दोहरा दिया जाता। बाकी सारे बल्लेबाजों ने तो बिल्कुल वही काम किया, यानी कि पूरी की पूरी बैटिंग लाइनअप ही दहाई का आंकड़ा पहुंचने में ही पसीना छोड़ देती है। जिस स्पिन फ्रेंडली पिच पर newzealand वाले दो सौ उनसठ रन बनाने में सफल हो गए, हमारे स्पिन के धुरंधर बल्लेबाज यहां पर दो सौ उनसठ तो छोड़िए एक सौ उनसठ तक भी नहीं पहुंच सके। मात्र एक सौ छप्पन रन पर ही पूरी की पूरी टीम पवेलियन लौट गई। और जो हमारे बड़े-बड़े दिग्गज बल्लेबाज है वो दहाई के आंकड़े तक भी नहीं पहुंच सके। यहां पर केवल yashasvijaiswal तीस रन, shubmangill तीस रन और ravindrajadeja के अड़तीस रनों को छोड़ दें तो यहां पर किसी का भी स्कोर बताने लायक नहीं है। rohitsharma जीरो पर आउट होते हैं, viratkohli एक रन बनाकर के आउट होते हैं, rishabhpant अठारह रन बनाकर के आउट हो जाते हैं, sarfarazkhan ग्यारह पर आउट हो जाते हैं, ravichandranashwin सिर्फ पांच बना पाते हैं। बाकी गेंदबाजों की टेल का तो कहना ही क्या है, उन पर तो कोई वैसे भी इतनी जिम्मेदारी नहीं होती रन बनाने की। यानी यहां पर इस स्कोर कार्ड से साफ-साफ पता चलता है कि इस मैच को भी शायद भारतीय बल्लेबाजों ने सीरियसली नहीं लिया है। देखिए यहाँ गेंदबाजों की कोई गलती नहीं है, गेंदबाजों ने तो अपना काम कर दिया था। टेस्ट मैच की पहली पारी में अगर आप एक स्पिन ट्रैक पर, अ, सामने वाली टीम को दो सौ उनसठ रनों पर ऑल आउट कर देते हो तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो यार गेंदबाजों ने स्पेशली washingtonsundar और ravichandranashwin ने तो अपना काम किया था, इन लोगों ने newzealand की टीम को बड़ा स्कोर बनाने से रोक दिया था। लेकिन जब भारतीय बल्लेबाजों की बारी आई यहां पर खेलने की तो वो यहां कुछ भी कमाल नहीं कर सके, वो तो भारत को newzealand के स्कोर तक भी नहीं पहुंचा सके और महज एक सौ छप्पन रनों पर ही अपना बोरिया बिस्तर गोल करवा लिया। भारत के गले में फिरकी के फंदा डालने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका तो निभाई mitchelsantner ने, जिन्होंने उन्नीस दशमलव तीन ओवर में तिरपन रन देकर के सात विकेट झटके। और यहाँ ग्लेन फिलिप्स ने भी शानदार काम किया, छह ओवर में छब्बीस रन देकर के दो विकेट झटक लिए। और यही वजह है कि rohitsharma जीरो रन बना करके निपट जाते हैं, viratkohli एक रन बना करके आउट हो जाते हैं और पिछले मैच के शतकवीर sarfarazkhan भी ग्यारह रन बना करके टीम के साथ छोड़ देते हैं। rishabhpant जो कि टेस्ट फॉर्मेट के ही खिलाड़ी कहे जाते हैं, टेस्ट कोटा से ही वो टी ट्वेंटी और वनडे भी खेल डालते हैं, यहाँ पर वो भी अपने टी ट्वेंटी अंदाज के चलते यहाँ अठारह रन बना करके निपट गए।
कुल मिलाकर के अब भारतीय टीम को यह सोचना पड़ेगा कि जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट का तरीका उन्होंने टेस्ट मैच में अपना रखा है, तो भाई उसको पुनर्विचार कर लीजिए। कोच गौतम गंभीर को इस बात पर फिर से सोचना पड़ेगा कि टेस्ट मैच एंटरटेनिंग, लेकिन ऐसा नहीं कि टीम का सारा बंडल ही दो सौ डेढ़ सौ रन पर सिमट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। भाई टेस्ट मैच की भी एक गरिमा है, टेस्ट मैच को टेस्ट मैच की तरह ही खेलना चाहिए। ठीक है, आप टी ट्वेंटी विश्व कप के विजेता हो, टी ट्वेंटी फॉर्मेट के विश्व विजेता हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर टेस्ट मैच को आप उसी अंदाज में खेल सको। बांग्लादेश जैसी टीम के खिलाफ भले ही आप एक आध मैच को टी ट्वेंटी अंदाज में जीत जाओ टेस्ट मैच को, लेकिन आप हर टेस्ट मैच को टी ट्वेंटी अंदाज में नहीं खेल सकते। भारत की इसी कमी को newzealand वालों ने पकड़ लिया कि इसमें भारतीय टीम किस मनोदशा में है। भारत की बल्लेबाजों के दिमाग से टी ट्वेंटी का फॉर्मेट उतर नहीं रहा है और यहाँ पर newzealand के बल्लेबाजों ने उसी चीज का फायदा उठाया और जल्दी जल्दी बड़े बड़े विकेट गिरा करके teamindia के हौसले पस्त कर दिए। अब देखना यह है कि newzealand वाली दूसरी पारी में कितना विशाल का स्कोर देते हैं। वैसे तो दिन का खत्म होने तक 301 की बढ़त newzealand कुल बना चुकी थी। अब देखते हैं टोटल स्कोर कितना होता है। वैसे डब्ल्यूटीसी के फाइनल के लिहाज से ये टेस्ट मैच बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये टेस्ट मैच भारत हारता है तो डब्ल्यूटीसी फाइनल की रेस उसकी लगभग असंभव हो जाएगी और वैसे भी इस टेस्ट मैच के हारते ही भारत सीरीज गंवा देगा। दशकों से उसका घर पर चला आ रहा सीरीज विजय का रिकॉर्ड भी टूट जाएगा। तो इसमें आप लोगों की क्या विचार, अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। साथ ही स्पोर्ट्स के सभी अपडेट्स के लिए Safalatanama चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें।